प्रॉब्लम नंबर 26 को देखो, सीबीएसई एसपी 18 में ये क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन बोल रहा है आपसे, if the frequency of the incident radiation on the cathode, आपको पता है ना कि जो फोटोन गिराते हैं हम वो कैथोड पर गिराते हैं, तो हमसे कह रहा है कैथोड पर जो फोटोन गिर रहे हैं उनकी फ्रीक्वेंसी को हम क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। देखो इंक्रीज करना यहाँ पर है डबल्स है, आप इन फ्रीक्वेंसी को डबल कर रहे हो, तो आपसे कह रहा है कि इन तीनों चीज़ों पर क्या फ़र्क पड़ेगा। क्लियर पता होना चाहिए कि अगर आप इंटेंसिटी को या फिर फ्रीक्वेंसी को डबल कर रहे हो तो इंटेंसिटी डबल करने से क्या होगा, फ्रीक्वेंसी डबल करने से क्या होगा। यहाँ पर आप फ्रीक्वेंसी को डबल कर रहे हो तो फ्रीक्वेंसी डबल करने से काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स की बढ़ जाती है। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी पूछा, काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, तो आप यहाँ कहोगे कि इंक्रीज हो जाएगी kinetic energy, kinetic energy increases हो जाएगी। क्यों? काइनेटिक एनर्जी किस पर डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। दूसरा फोटो इलेक्ट्रिक करंट, देखो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जो होती है ना वो कहीं ना कहीं फोटॉन्स की संख्या पर डिपेंड करती है। जितने ज़्यादा फोटॉन्स आएंगे उतने ही ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रिक करंट आएगी। तो फोटोन की संख्या का मतलब इंटेंसिटी से होता, तो इंटेंसिटी तो यहाँ पर हो नहीं रही चेंज, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है। तो फ्रीक्वेंसी चेंज होने से आप कह सकते हो काइनेटिक एनर्जी चेंज हो जाएगी, लेकिन करंट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो करंट क्या हो जाएगी, अनचेंज्ड, आप इसको रह-, कह सकते हैं अनचेंज्ड, ये अनचेंज्ड रहेगी। स्टॉपिंग पोटेंशियल किस पर डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी का डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता। अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हो तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ जाएगा, तो ये भी इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप सारे क्वेश्चन देख रहे हैं तो आपको लगेगा कि यार ये तो बहुत बार पढ़ लिया और बहुत ईजी भी है, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो भाई आप सारे क्वेश्चन देखें इस प्लेलिस्ट के।